Hello everyone, Lakshay YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं DSSSB Teacher Recruitment 2023 को लेके। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जो DSSSB है वो दो तरीके से टीचर की एडवर्टीजमेंट निकालता है, एक DOE के अंडर और दूसरी MCD के अंडर। तो आज हम जो बात करने वाले हैं वो MCD में निकलने वाली बम्पर वैकेंसी के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि टोटल पोस्ट 5750 हैं। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पिछले काफ़ी समय से कोर्ट में केस चलता आ रहा है, जिसमें जो भी पोस्ट वेकेंट है तो उनको उनके ऊपर एडवर्टीजमेंट निकालने की बात की जा रही है। और जो पिछली हियरिंग हुई थी तो उसमें भी ये बात बोली गई थी कि जल्द से जल्द जो MCD है वो एडवर्टीज करे अपनी पोस्टों को जो भी वेकेंट है और रिक्विजिशन भेजे DSSSB को जल्दी से जल्दी। तो इसी से संबंधित एक नया नोटिफिकेशन आया है जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं, और ये उन अभ्यर्थियों के लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है जो प्राइमरी टीचर बनने की इच्छा रखते हैं और उसकी तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थी पूछते रहते हैं कि सर जो PRT की वैकेंसी कब तक आएंगी, और बहुत अच्छी वैकेंसी है क्योंकि 5750 पोस्ट बहुत अच्छे पदों पे आ रही है। तो जो भी Prt teacher की तैयारी कर रहे हैं तो वो इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखें और बिल्कुल भी स्किप ना करें, तो सभी बातों को ध्यान से सुनें। चलिए देखते हैं आगे ऑफिशियल नोटिफिकेशन की क्या कहा गया उसमें। जैसा कि आप ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख रहे हो, ये आया है 12/9/2023 को, और ये लिखा गया है श्री गणेश भारती जो IAS commissioner है MCD के। तो इसमें बताया गया है, जैसा कि यहाँ पे बताया गया कि जो पिछली हियरिंग हुई थी 31/7/2023 को, जो कि MCD के जो एडवोकेट हैं एन सोनी जी, उन्होंने बताया था कि उन्होंने जो उनके पास वेकेंट पोस्ट है 5750 वो पता कर ली है, और अब ये 3 वीक के अंदर, विद इन 3 वीक तो जो DSSB को रिक्विजिशन भेज देंगे। बट इसमें आगे बताया गया जैसे कि 6 वीक होने के बाद भी अभी तक DSSB के पास कोई रिक्विजिशन नहीं भेजा गया, जो 5750 पोस्टों को लेके DSSB को कोई रिक्विजिशन नहीं भेजा है। और इन्होंने कहा है कि इस पे जल्द से जल्द स्टेप लिया जाए और जल्द से जल्द MCD जो 5750 पोस्टों पे रिक्विजिशन भेजे विद इन 4 वीक। तो और नहीं तो ऐसा नहीं करने पर तो दिल्ली हाई कोर्ट को तुरंत एक्शन लेने को बोला है। और ये लेटर लिखा है अशोक अग्रवाल जी ने, जिन्होंने केस किया हुआ है इस पे, तो उन्होंने ये लेटर लिखा है अब जो MCD के जो कमिश्नर है उनको, और बोला है कि ये जल्द से जल्द इस पोस्ट की रिक्विजिशन भेजे DSSB को और DSSB जल्द से जल्द इसको एडवर्टीज़ करे, नहीं तो दिल्ली हाई कोर्ट को इमीडिएटली एक्शन लेने को बोला है। और इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अब एमसीडी को जल्द से जल्द रिक्विजिशन भेजना पड़ेगा DSSB को और उसके बाद बहुत जल्द फिर पोस्ट का एडवर्टीजमेंट आने के संभावना है। तो जो भी साथी तैयारी कर रहे हैं, Prt teacher बनने की इच्छा रखते हैं, तो उनके लिए ये बहुत अच्छी खबर है, क्योंकि बहुत जल्द आपको एडवर्टीजमेंट देखने को मिल मिलेगा। और आप ऐसे ही तैयारी करते रहिए और ऐसी और भी इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, साथ में शेयर भी करें। Thank you.